सब्सक्राइब नाओ और प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अपडेट तो हमारी पॉलेटर की क्लास चल रही थी और जैसा कि आपको पता है हमने इससे पहले वाले क्लास में देखा कि किसी राज्य की जो सरकार होती है उससे सामानेतर तीन भागों में बाटा जाता है पहला दूसरा बाग उस राज्य की विधान मंडल होता है दूसरा बाग उस राज्य की कारेपालिका होती है और तीसरा बाग उस राज्य का न्याइपालिका ख्यालता है विधान मंडल का क्या होए कि विधान मंडल का कार्य उस राज्य के लिए कानून का निर्मार करना राज्य क या उसके अलग अलग इस्तर होते हैं अगर बात करें तैसिल इस्तर की या उपकंड इस्तर की या खंड इस्तर की तो उसके एक अलग न्याइपालिका होती है बात करें जीला इस्तर की तो जीला इस्तर पर अलग नियाय पालिका होती है अर्थात अलग कोट होता है अगर इसी तरह बात करें किसी राज्य की तो राज्य की इस्तर पर इस्तर पर एक अलग से कोट होता है और अगर बात करें केंद्री इस्तर की तो केंद्री इस्तर पर ए कहते हैं जिसे हम उच्छ नयाले काते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं उच्छ नयाले तो कहां से समिधान की अनुचीद 212-211 तक किया गया है लिए किसका उच्छ नयाले का उती है कि उच्छे नयाले की किसी राज्य में क्या स्थेती है तो उच्छे नयाले किसी राज्य की नयाय की विवस्ता में सिर्सिस्थान पर होता है कि राज्य की अगर नयाय की विवस्ता देखी जाए तो उस राज्य की नयाय की विवस्ता में उस राज़ी में उच्छ नयाले के गठन करने के लिए अधिकार किसके पास है भारत की संसत के बास है किसके पास भारत की संसत की बास अर्थात किसी राज़ी में उच्छ नयाले के स्थापना करनी है तो संसत क्या करेगी उसके लिए कानून मनाएगी और कानून के तहथ संसद उस राजी में उच्छ नियाले की स्थाबना कर सकती ही, उस कानून के तहथ संसद उस राजी में नया पली का अर्थात कोट की स्थाबना कर सकती ही, तो हमने देखा गठन, अब जब एक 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 का एक हाई कोट था जो वर्तमार उस समय अह हैधराबाद के लिकिन बाद में क्या किया गया अंदरपदैश … देलंग अलग हो गया तो जु के लिए वर्ष दुर 2019 में रऍवसक्ताओ अब अंदर आले अर्थात अंदर प्रदेश के लिए एक प्रतक से हाई कोट की स्थापना की जो की वर्तमान में कहाँ पर है अंदर प्रदेश के जो राजधानी है अमरावती में कहाँ पर अंदर प्रदेश की राजधानी अमरावती में एक नया हाई कोट स्थापित किया गया जो की दे यह आपसे कुछा जा सकता है क्योंकि अभी तक जितने भी बुक्स है उन भुक्स में हमेशा चोइस ही लिखा हुगा इस अंदरपदिश उच्छ नियाले का वहां पर उल्लिक नहीं किया गया है और जो कि मैं आपको अभी बता भी है अब आगे देखे हमने देखा कि वर्तमा कि अभी देखा कि वर्तमान में केवल 25 उच्छ नियाले ही है पूरे भारत में अर्ट किया गया है और यह परिवर्तन किया है और यह परिवतन करके हमने जो अधिक रज्य का उच्छ नियाले हो सकता है वास्ताव में किया वह प्रतियेक राज्य में उच्वे नेयले होगा तो इसके हिसाब से देखे जाए तो भारत प्रतियेक राज्य में उसके राज्य तो 28 है और 28 hoanor लेकिन ऐसा नहीं है हमने क्या किया साथवा समिधान संसोजन किया वर्स 1956 में और उसके दारा त्याय किया कि एक हाई कोट जो है एक से अधिक राजियों का हाई कोट हो सकता है अब आगे देखें साम तो उच्छ नयाले की नयाई की सित्र में विस्तार करने की सकती किसके पास है संसित के पास उच्छ नयाले की स्थापना करने की सकती संसित की पास और उच्छ नयाले का नयाई की सित्र बढ़ा रहे अर्थात एक राजियों से अधिक राजियों तक उसको उच्छ नयाले को हमानेता दे रहे हैं जैसे हम बात करें का उच्छ नियाले हो सकता है यह बात कही गई है साथ वे समिधान संसोधन के द्वारा वर्स 1956 में की गई है अब इनका जो नियाएक सेत्र है इसकी व्रद्धी करने का इसकी विस्तार करने का अधिकार की इसके पास होगा भारत की संस्थिय पास अब हम बात करेंगे आगे रा आजादी के से पूर्व अगर देखा जाए तो राजस्थान में एक अनेक रियासत थी अनेक छोटी-छोटी रियासत थी और यह रियासते समय के साथ साथ आपस में मिलती गई और वरतमान राजस्थान के रूप में अस्तित्म आई तो इस प्रकार राजस्थान का क्या हु होगी राजस्थान के लिए तह आपर स्थापित किया गाइक के समय बी-आर पट्व किẼिए क समय समय कि यह राजधान के लिए पर्डाने निश्चित करना पहला की जी निश्चित करना पहला कि राजस्थाने करना एक तो सक्षाम थे रस्चान की निर्दाईग करना और दूसरा उद्दिश्य था कि राजस्थाने मे उच्छ नियाले के लिए कौनसा इस्थान उप्रिक्त होगा उसका सुझाओ देगा अब इस ब्यार पटेल समेती में तीन जगत थे एक तो पटेल थे दू और अन्य सदेश्य की बात करें तो एक तो थे टीसी पूरी और दूसरे थे ऐस्पेशन यह तीन सदेश्य समेथी बनाए गई बी आर पटेल के अध्यक्ताने बनाए गई और समेथी का उद्यक्स क्या था कि राजस्थान के लिए राज़ानी निर्दायद करन समेथी न किया इस समेथी ने अपनी ड्यक्ता समीथी बनाए और समेथी ने ज्यांच करके अपना अनुशार के हा कि राजस्थानकी राज़ानी किसको बनाए जाये जेपूर को बनाए जाये तथा उच्छ नियाले है तो इन्होंने कहा कि जोदपुर को चुनने का सुझाव दिया इन्होंने कहा कि राजस्थान की राज़ानी तो जैपुर बनाई जाए और उच्छ नियाले अर्थात हाई कोट के लिए जोदपुर को चुना जाए लेकिन उसके साथ साथ एक मानसिंग दीतीत पिर और साथ साथ कहा कि जो राजप्रमुख होंगे वह राजप्रमुख टाए करेंगे कि जोद्पुर उप्युक्त है अतवा नहीं मानसिंग दीती were कौन थे माहान सिंग दिती है अब यह तत्काली राजप्रवक माहान सिंग दित्यू दरहा इन्होंने क्या किया जैपूर के निवसी थे जैपूर के जबकि हाई कॉट कहा स्थापित करने का सुझाफ़ दिया जोदपूर में तो इन्होंने 29 अओफ्ट 1959 को राज्बस्थान उच्णहले की स्थापना जैपूर में कर दी समेथीने क्या तो जोदपूर में स्थापित करने का दिया लेकिन मान सिंग दिति है अब इस राजस्थान उच्छी नियाले के पहले मुख्य नियादिस किसको बनाएंगे तो सबसे पहले जो मुख्य नियादिस बनाएंगे उसमें नाम आता है कमल कांत वर्मा का और इस थापना के समय कुल नियादिस कितने थे तो देखें कि कोई भी उच्छी नियाले होता है तो उस नियाले में एक तो मुख्य नियाइदिस होते हैं एक तो कौन होंगे मुख्य नियाइदिस होते हैं और साथ में उनके अन्य साहक नियाइदिस होते हैं तो इस्थापना के समय राजस्थान उच्छी नयाले में एक तो मुख्य नयादिष थे, जो की कौन थे? कमल कांत वर्मा और उनकी साथ 11 अत्रिक्त नयादिष थे, कितने नयादिष अत्रिक्त थे, 11 अत्रिक्त नयादिष थे, कब स्थापना कभी थी? 29 अगस्थ 1990 को कहां की गई स्थापना जैपुल में की गई तत्पस्चात समय के साथ साथ क्या हुआ जुलाई 1957 में कब जुलाई 1957 में डॉक्टर सत्यनायन राव के अधिक्स्तामिक समीती बनाई गई तेखो पहले तो जो है किसको कहा जथा था राजिपाल को जब रावान सिंग दित्यए का कारेकाल समात हुआ तब जुलाई 1957 में डॉक्टर सत्यनायन राव के अधिक्स्तामिक समीती बनाई गई जिसमें डॉक्टर सत्यनायन राव अधिक्स थे तता वी विश्वनातन एवं बीके गुपता सद्ची तीन सदेशी समीति थी जिसमें सत्य नायन राव तो अध्यक्ष थी वी विश्व नातन थी इसमें सदेशी और बीके गुपताश के सदेशी थे अब इस तीन सदेशी समीति ने अपने रिपोर्ट 29 फरवरी 1958 को सरकार को सौपी और रिपोर्ट में कहा कि राजस्थान उच्छ किसी था तो बी-अर पटिल समिति का समझ राजस्थान उच्छ समीति के लिए सथान रिधायत करने से था पहला और दूसरा राजस्थान की राजधायत करने से त्वे और प्रण से किया अनुसार जो राजप्रमुक, मानशिंग द निती है sudah क्लियर अब आगे देखें तब इस रिपोर्त ने अब रिपोर्ट दी तो समिथी की रिपोर्ट को मान लिया गया और क range to your zen family सबसे पहले स्तापना पूची जाए तो सबसे पहले स्थापना जैपुर में हुए थी और बाद में 1958 में इसे राझसान अचयाчи डिको जागया था बात समझें आचुक होगी आपको डोश्री समेथिया बनाई पहली बात ain't अब आगे देखें 8 दिसंबर 1936 हमने क्या किया राजस्थान हाई कोट को जोधपूर में स्थापित कर दिया अब उसके बाद की बात कर रहे हैं कि 8 दिसंबर 1936 को हरीदेव जोशी सरकार ने अर्थात हरीदेव जोशी मुख्यमंत्री बने और उस हरीदेव जोशी सरकार ने क्या किया समय भी जोत्पुन में था लेकिन हरीदेव जोसी सरकार ने क्या किया कि राजस्थान उच्छ नियाले की एक अन्य ब्रांच रथा थे कि समय ब्रांच रराले की नियायदिसु के संक्या अर्थात किसे नियायले में कुल कितने नियादिस होंगे, कुल कितने जज होंगे किसी कोट में, और उन जज का वेतन क्या होगा, आधी के निर्धारन के संबन में भारतिय संसद को अधिकार प्रापते अर्थात इनके वेतन का निर्धारन कौन करेगा भारतिय संसद करेगी और शी के साथ साथ भारतिय संसद को अधिकार दिया गया कि किसी हाई कोट में कितने नयायदिस होंगे उनकी संख्या कितनी होंगे और संसद चाहे तो इनमें पडिवतन कर सकती है संसद इनको घटा सकती है संसद इने बढ़ा सकती है यह सारा अधिकार किसके पास है भारतिय संसों के पास है अब बात करें कि जिस प्रकार हमने देखा कि स्थापना के समय राजिस्थान उच्छी नियाले में एक प्लस ग्यारा नियाइदिस थे तो वरतमान में कितने नियाइदिस है वरतमान में राजस्थान उच्छी नियाले जोत्पुर में है और वरतमान में राजस्थान उच्छी नियाले में एक प्लस पचास नियाइदिस है कितने एक प्लस पचास एक तो मुख्य नियाइदिस होंगे और पचास अन्य नियाइदिस है क्लियर है यहां तक अब आगे दिखे साब सबसे पहले बात करते हैं योगिता कि 29 बनने के लिए क्या क्या योगिता होना आवशक है पहली बात कि वहाँ भारत का नागरिक होना चाहिए दूसरी सर्थ यह है कि वहाँ भारत के नियाएक सित्र में कम से कम दस वर्सों तक नियाएक पद धरान कर चुका अब थातव भारत के जुडिशिल एरिया में भारत के नियाएक सित्र में दस वर्सों तक क्या रहा हो किसी नियाएक सित्रा में नियाएक सेवा में रहे चुका हो लिए पहले चीज या फिर उसमें क्या होना चाहिए कि वह किसी उच्छ नया लेका तो या तो पहली योगिता होनी चाहिए या फिर दूसरी दोनों में से कोई एक या किसी उच्छ नया लेका या किसी अन्य नया लेका कम से कम दस वर्सों तक लगातार अधिवक्ता रहा हो पहले चीज़ तो है कि दस वर्सों तक क्या रहा हो निया एक पत धर्यान कर चुका हो पहले चीज़ तो यह अगर वह नहीं है तो दूसरी योगिता यह है कि किसी नियाले का किसी उच्छ नियाले का या किसी अन्य नियाले का कम से कम 10 वर्सों तक अधिवकता रहा हो और थात कम से कम 10 वर्सों तक वकील रहा हो अब बात करेंगे योगिता के बाद सपत की कि जो उच्छ नियाले के जो नियाइडिस है उन्हें सपत कौन दिलाता है तो उच्छ नियाले कि देखो अनुछे 219 के अनुसार उच्छ नियाले के मुख्य नियाइडिस को सपत राज्यपाल दिलाता है। उच्छ नियाले के नियाइडिस होंगे इनका कारेकाल कितने समय के लिए होता है कितने आयू के लिए होता है। अब बात करेंगे उच्छ नियाले के नियाइडिस के नियुक्ति किस परकार की जाती है। तो उच्छी नियाले के नियाले में मैंने आपको कहा एक तो मुख्य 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 नियाले में मैंने तहज जो है उच्ञोन बॉस्ति की mail कि हड़ की जटी खीर जज की अभी नियुक्ति कून करेगा तो यह नियुक्ति रास्ट्रपति किस परकार करता है तो रास्ट्रपती जो भारत का सर्वच नियाले हैं उस सर्वच नियाले के अर्थात सुप्रिम कोट के जो चीफ जज होंगे मुख्य नियादिस होंगे उनसे और उस राज्य के राज्यपाल से सपरामस लेंगे और उसके आधार पर उस रज्जे में उस रज्जे के उच्छ नियायले में एक जो मुख्य नियायदिस होंगे उनकी नियुक्ति की जाती है किसके दारा नियुक्ति होगी तो रास्टपति की दूरा यहां हमने देखी मुख्य नियायदिस की नियुक्ति बात करते हैं मुख् की नियुक्ति हमेशा राष्टपती ही करेगा हाई कोट जो है हाई कोट के जज की नियुक्ति हमेशा राष्टपती ही करता है अब मुख्य नियादिस है तो मुख्य नियादिस की समद्ध में राष्टपती क्या करेगा राज्यपाल से परामस लेगा और राज्यपाल के साथ साथ जो भारत का सर्वोत है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है उसके जो चीफ जज़ है उसके मुख्य न्याई दिशा है पिर लेकिन जो अन्य न्याईदी से उनकी निद्यक्ति यह कर गएगा कि राष्ट पती वि滿ुट विमने इनधीशनों की विए राष्टेपति तो हमने यहाँ पर नेवक्ति देखी अब बात करेंगे वेतन की तो वेतन के अनर तो होता है दो लाग पचास हम बात कर रहें वेतन की तो उच्छी नियाले के मुख्य नियादिस का वेतन है दो लाग पचास जार रुपे जब कि उच्छी नियाले के जो अन्य नियादिस होते हैं उनका वेतन है दो लाग पचास जार रुपे 25 जार रुपे मासिक और नियुक्ति की प्रक्रिया के साथ साथ हमने वेतन देखा और वेतन में हमने देखा कि उच्छी नियाले का जो मुक्षी नियाइदिस होता है उनका वेतन 2,50,000 रुपे होता है जबकि जो अन्य नियाइदिस होते हैं उनका वेतन 2,25,000 रुपे होता है अब बात करेंगे व लेक जो है समिधान के अनुचिद 222 में किया गया है और अब राष्टपती 222 के तहत कहता है कि उच्छे नयाले के नयायदिसों को एक उच्छे नयाले से दूसरे उच्छे नयाले में स्थानांत्रित कर सकता है बात का ध्यान रखें राष्ट राष्टपती जो है हाई कोट क जज का transfer कर सकता है एक high court से किसी अन्य high court में उनको इस्तनान्दित कर सकता है इसका उल्ले के समिधान के अनुछी दे 222 में कि अब आगा देखें इसे है तुज़ जब देखो इनका transfer करेगा तो राष्ट्रपती क्या करेगा राष्ट्रपती सम्मधित उच नयाले के मुख्य नयादिस वह सर्वच नयाले के मुख्य नयादिस से परामर्स लेता है जब राष्ट्रपती transfer करता है तो उस नयाले के जो मुख्य नयादिस होंगे उनसे और जो सर्वच नयाले जो हमारा Supreme Court of India है उसकी जज़से क्या करेगा परामर्स लेता है और उनके परामर्स के अनुस अब जब मुख्य नयादिस अनुपस्तित हो वहाँ पर कारी करने में असमर्त हो है आण तो ऐसी condition में उनके इस्थान पर जो व्यक्ति कारी करता है उसको कारी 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 जज कहते हैं। सबसे पहली बात कि नियुक्ति कौन करेगा तो राष्टपती करेगा अब नियुक्त किसको करेगा तो उच्छी नियुक्ति को क्या करेगे कारेकारी उच्छी मुख्य नियुक्ति कब करेगा जब मुख्य नियुक्ति अनुपसित हो उस समय कारेकारी मुख्य नियुक्ति करत है लिया है और इनके अफ़दीज कितने समय के लिए तो अधिक समय के लिए अधिकतम दूर्स के लिए किस प्रकार में किस प्रकार हटाया जाता है तो इस बात को ध्यान से सुनें कि जब हमने सरवच नयाले पढ़ा और सरवच नयाले के नयाधिसों को पदशे हटाने के प्रक्रिया देखी वही प्रक्रिया किसी रज्जे के उच नयाले के जो जज होते हैं उनको हटाने के लिए लागू होती तो पदशे हटाने के में बात करें कर के इसी कंडिशन में जब सरवच न्यायाज़े के नयाहदिस हो पदसी हटाने के बारे में देखी थी तब भी हमने पूरी पड़ी थी वही same process है जो हमने सुप्रीम कोड में पड़ी वही आपके हाई कोड में लागू होती है अब देखें अब ये किस प्रकार हटाई जता है तो इनको हटाने के लिए प्रस्ताव लाना पड़ता है एक बिल लाना पड़ता है और यहाँ प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है संसत के जनरली दो सदन है लोग सभा और राजी सभा तो यहाँ प्रस्ताव लोग सभा में भी लाया जा सकता है और यहाँ प्रस्ताव राजी सभा में भी लाया जा सकता है अब लोग सभा में अगर यह प्रस्ताव लाना है तो लोग सभा में लाने से पूरू लोग सभा के सो सदस्यों के इस प्रस्ताव पर हस्ताख सरू हमामशिक आवश्क हैं और अगर राजीर सभा महीं लाते हैं तो 50 सदेश्यों के साइन होने चाहिए संबंदि सदन के सभापती या संबंदि सदन के अध्यक्स इस प्रस्ताव को स्विकार या अस्विकार कर सकते हैं देखो आपने अगर सदोच्व को सुईकार भी करा दीजिए लोग सभा में लगल लाये हैं ये राजी सब्भा में लाये हैं और पचास सदोच्व को स्विकार कर ले उस बिल को accept कर ले, तब क्या होगा, तो क्या करें जाएगा, कि राजे सभा में, तीन सदस्य जाच समयती, इन आरोपों की क्या करती है, जाच करती है, देखो ऐसा जब प्रस्ताव लाय जाता है, तो उसमें जब इस प्रस्ताव को स्विकार के लिया जाए, लोग सभा के सदस्य द्वारा, या राजे सभा के सभापती द्वारा, तब क्या करेंगे, कि राजे सभा के तीन सदस्यों के एक समयती बनाई जाती है, वह समयती इसकी जाच करती है, और जाच की रिपोर्ट के आधार पर क्या क्या करेंगे, इस प्रस्ताव को लोग सभा में लाया जाएगा, क्लियर अब 3 सदे सी जात समीति तरह आरोप सही पाय जाने पर Olayilippe जने पर यह जी जात समेति तरह रिपोर- सही आति है आरोप सही आते है तो उस प्रस्ताव को संसद के 2 सुद्रों में बारी बारी से रखा जाता है जहाँ पर लोग सभा में 2 तिह य दो बटा 3 प्रस्ताव क्या होगा पारित हो जाएगा देखो लोगसभा में रखा पहले तो लोगसभा में रखोगे तो फिर आपको लोगसभा में ले सबनांगों चसी और लोगसभा में रखते हैं तो Люб पास हो जाता है तब राष्ट पति ःएदिस्ट्तु से हटा सकता है तो इस प्रकार हमने यहां पर ध्याइदिस को पंद से हटाने की प्रक्रिया देखी तो यहां हमारा जो राजस्थान का उच्छ नियाले है वो यहीं समाप्त होता ही आज के लिए इतना ही धन्यवाद